ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आज के टाइम पे जो बीमारी है ना, सभी के घरों में पहुंच चुकी है। किसी के यहाँ छोटी बीमारी तो किसी के यहाँ बहुत बड़ी बीमारी। हर इंसान परेशान है दवा खा खा करके, दवा डॉक्टर को फीस दे दे करके। तो अगर ऐसा कुछ है तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से समझाऊंगा। माता अशोक सुंदरी का एक छोटा सा उपाय करना है, आपके घर से बीमारी हमेशा के लिए दूर होगी। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक करें। जो भी लोग आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा, ठीक है। चलो, स्क्रीन पर क्या दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको बेलपत्र दिख रही है। बस एक कॉमन सा छोटा सा प्यारा सा सुंदर सा बेलपत्र लेना जो कहीं से कटा फटा हुआ नहीं हो, ठीक है। एक बेलपत्र लेना और पहुंच जाना उस बेलपत्र को लेके महादेव के शिवलिंग के पास। कहोगे भैया कौन से दिन जाएं, कल चले जाते हो तो कल तो काफ़ी अच्छा दिन है, बहुत शुभ दिन है, कल चले जाओ। और कल नहीं जा सकते हो तो कभी भी जा सकते हो, जब भी आपको टाइम मिलता हो। सुबह जाना चाहो सुबह चले जाओ, शाम को जाना चाहो शाम को जाओ, ठीक है। पहुंचना महादेव के शिवलिंग के पास। अब वो जो एक बेलपत्र है ना, उस एक बेलपत्र को माता अशोक सुंदरी के स्थान पे समर्पित करना है, कुछ इस तरीके से। इस तरीके से मतलब कि जो डंडी का भाग हो वो जलाधारी से बाहर हो और जो पत्ती होना चाहिए महादेव के शिवलिंग के साइड, मतलब महादेव की तरफ होना चाहिए जो पत्तियां होगी, ठीक है। बात आई समझ में। इस तरीके से समर्पित करना। अब जो आप अपने साथ एक लोटा शुद्ध जल भी लेके जाना और यहीं पर माता अशोक सुंदरी वाले जगह पे जो आपने बेलपत्र समर्पित किया है, उसी बेलपत्र के ठीक ऊपर आपको किसका नाम लेकर के श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, या फिर आपकी इच्छा हो तो कुंदकेश्वर महादेव का ध्यान करते हुए उस एक लोटे जल को इसी बेलपत्र के ऊपर समर्पित करना। अब देखो यहाँ पर एक चीज का ध्यान रखना, जब आप बेलपत्र को समर्पित <laughs> मतलब जल को समर्पित करोगे बेलपत्र के ऊपर, तो पानी क्या होगा, बहता बहता यहाँ से नीचे गिरेगा, गिरेगा मानते हो इस चीज को। तो आपको यहाँ पर कुछ पात्र लगा के रोकना नहीं है पानी को, आपको अपने बाएं हाथ में, उल्टे हाथ में अपने लोटे को पकड़ना है, जल के पात्र को पकड़ना है और अपने दाहिने हाथ से क्या करना है, इस जल को, जो ये जल यहाँ से गिरेगा ना, इस जल को अपने दाहिने हाथ में, अपने होता है ना इस तरीके से, जैसा देखो फोटो दिख रहा है, इसी तरीके से दाहिने हाथ में रोक करके उसके बाद आपको इस कलश में उस जल को डालना है। जल का पात्र यहाँ पे नहीं लगाना है, जलाधारी के पास अपने दाहिने हाथ में रोक करके उसके बाद जल के पात्र में डालना है। जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार हो, जो भी व्यक्ति बीमार हो, बहुत दिनों से दवा खा रहा है, परेशान है, आप ले जाएंगे उस जल को, उसके मस्तक पे लगाएंगे और दो से चार बूंद उसको आचमन करा देंगे, पिला देंगे, ठीक है। ये पहला काम। दूसरा काम, अगर यह उपाय आप अपने लिए कर रहे हो तो आपको वहीं पर मंदिर में खड़े होकर के आपको क्या करेंगे, अपने मस्तक पे लगाएंगे उस जल को और थोड़ा सा दो चार बूंद आप पी लेंगे, बस, और कुछ भी नहीं करना है। बहुत ही सुंदर सा उपाय था। ये उपाय मैं पहले भी बता चुका हूँ, लेकिन काफ़ी लोगों ने, मैंने जब देखा वीडियो, काफ़ी लोगों ने कॉमेंट ही नहीं किया था, मुझे लगा काफ़ी कम लोगों ने देखा, इसलिए इस वीडियो को बना रहा हूँ। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, कुछ पूछना हो नहीं समझ में आए नीचे कमेंट में पूछें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।